आचार्य जी, डिलीवरी के कितने समय के बाद योग अभ्यास शुरू करना चाहिए? देखिए, जो सिजेरियन डिलीवरी है, यानी ऑपरेशन से हुआ हुआ बच्चा है, उसके बाद हम सजेस्ट करते हैं कि एटलीस्ट आप छः महीने का गैप लें अपने योगाभ्यास शुरू करने से पहले। और जो नॉर्मल डिलीवरी होती है उसमें तीन महीने का गैप बताया जाता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप बिल्कुल ही योगाभ्यास ना करें, ये इसलिए कहा जाता है ताकि आप प्रिकॉशनरी मेजर्स अच्छे से लें। पर आप प्राणायाम का अभ्यास शुरू कर सकते हैं, बहुत माइल्ड पवन मुक्त क्रियाओं का अभ्यास कर सकते हैं, सिर्फ कंधे, गर्दन और रीढ़ की, और साथ में आप ध्यान का अभ्यास शुरू कर सकते हैं। लेकिन जो फिज़िकल एक्टिविटी है, जो रिगरस फिज़िकल प्रैक्टिसेस हैं, उनका अभ्यास या जो नॉर्मल फिज़िकल जो आसनों का, एडवांस आसनों का अभ्यास है, क्रियाओं का अभ्यास है, वो छः महीने से पहले नहीं करना चाहिए। Not only in case of caesarean delivery but in case of any kind of operation. कोई भी ऑपरेशन है उसके छः महीने बाद ही योगाभ्यास शुरू करना चाहिए।